नमस्कार, नवभारत टाइम्स में आपका स्वागत है। तो हर दिन की तरह आज भी हम आपके पास एक ऐसा मुद्दा लेकर आए हैं जो शायद आपको लगे कि हाँ, इसमें क्या सच है, क्या गलत है और क्या आगे हो सकता है। हम आपके पास लेकर आए हैं कांग्रेस की जो हालत है और आने वाले chintan shivir में जो होने जा रहा है। उससे पहले मैं आपसे एक साझा करना चाहता हूं ऐसी बात जो शायद हम सबको मालूम है कि विवशता ऐसी चीज है जो विकल्पहीनता में आती है। अगर आपके पास कोई विकल्प नहीं है तब आप विवश हो सकते हैं। कल ऐसी ही विवशता सोनिया गांधी ने दिखाई। कांग्रेस की बैठक थी, बगल में कार्यकर्ता राहुल गांधी भी बैठे थे। कार्यकर्ता इसलिए कह रहा हूं क्योंकि उन्होंने अपने बायो से कांग्रेस नेता या कांग्रेस जो पूर्व अध्यक्ष रहे या उपाध्यक्ष रहे वो सब हटा दिया है। वो कांग्रेस के आम कार्यकर्ता हैं, लेकिन सोनिया के बगल में बैठते हैं। सोनिया ने विवशता जताई। उन्होंने कहा पार्टी के नेताओं से कि आपका लिए अब ये समय है कि आप पार्टी का कर्ज चुकाएं, यानी पार्टी ने आपके लिए जो पहले किया उसका कर्जा चुकाएं। अब ये बात समझ में नहीं आती कि लगातार दो लोकसभा चुनाव हारने के बाद और सभी राज्यों से लगभग समाप्त होने के बाद छत्तीसगढ़ और राजस्थान को छोड़ दें तो कांग्रेस अध्यक्षा सोनिया गांधी इतनी विवश क्यों है? ये सवाल इसलिए मौजूद है कि वहीं मौजूद कई नेता सोनिया गांधी को लाइलाज बीमारी के कई इलाज बता चुके हैं, लेकिन डायग्नोसिस अभी तक नहीं हो पाया। और कितनी कमेटियां भी बनी। ए के एंटनी बेचारे जो अभी हाल ही में उन्होंने सार्वजनिक जीवन को अलविदा कह दिया, उनकी भी कमेटी बनी थी। उन्होंने भी 2014 की हार के कारण बताए थे। सूत्रों से पता चलता रहा, पार्टी के नेताओं को कभी नहीं पता चला। पार्टी चौवालीस सीटों पर सिमट गई। 2019 में 8 सीटों का इजाफा हुआ, बावन सीटों पर सिमट गई। 2019 में क्या होता है, राहुल गांधी इस्तीफा दे देते हैं, कहते हैं मैं मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूं। उनकी हार की समीक्षा के लिए अमेठी में कांग्रेस की टीम भेजी जाती है और एक बड़ी कमेटी के बजाय सभी राज्यों के जो प्रभारी थे उनको कहा जाता है कि आप विवेचना कीजिए। लेकिन राहुल गांधी पर उठे सवालों के जवाब आज तक नहीं मिल पाए। ग्रुप ऑफ तेईस इसी कांग्रेस के बीच बैठा हुआ है। सोनिया ने कभी यह कोशिश नहीं की जब तक उनको चिट्ठी न लिखी गई कि वो कांग्रेस के अंदर सांगठनिक चुनाव करवाएं। सीताराम केसरी को बाथरूम में बंद करने की घटना के बाद अब तक कांग्रेस के भीतर चुना हुआ अध्यक्ष नहीं आया है।
प्रशांत किशोर भी मौका देखकर चौका लगाने आ गए, उन्होंने भी 600 स्लाइड पेश कर दिए। कांग्रेस अध्यक्षा ने उसको भी देखा। इसके बाद फिर एक कमेटी बनाई गई, empowered action group. Prashant Kishor को लगा यहां दाल नहीं गलेगी, वो बिहार चले गए हैं और कांग्रेस एक और चिंतन शिविर की ओर उदयपुर प्रस्थान करने वाली है। चिंतन शिविर के भी अपने इतिहास हैं, उसका अपना इतिहास है। अगर उसके इतिहास पर नजर डालें तो उन्नीस सौ अंठानवे में पंचमढ़ी में अधिवेशन हुआ, 2003 में शिमला में हुआ, फिर जब कांग्रेस हार गई 2014 में, उसके और 2009 में जब दोबारा जीती उसके बीच भी कई चिंतन शिविर हुए। लेकिन हार के बाद रिस्पॉन्सिबिलिटी और परिवार यानी गांधी परिवार पर उठे सवालों के जवाब कांग्रेस के नेताओं को आज तक नहीं मिल पाए। अब तीन दिन के चिंतन शिविर में कांग्रेस अध्यक्षता, सॉरी कांग्रेस अध्यक्षा सोनिया गांधी कौन सी विवशता और जाहिर करेंगी, ये देखना बचा है। मुझे लगता है कांग्रेस का जो इलाज है वो ये है कि कांग्रेस जो एक पार्टी की का नेतृत्व है वो अपने को डिसइंटीग्रेट करे, अपने को डिसएसोसिएट करे एक लेवल पे, और कांग्रेस के जो तमाम बड़े राज्यों के नेता हैं उनको वो ये जवाबदेही सौंपे कि वो आएं और पार्टी को चलाएं। सोनिया गांधी एक विजनरी के तौर पर, एक गार्जियन के तौर पर कांग्रेस को लीड कर सकती हैं। ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि तमाम ऐसे एनालिस्ट भी हैं जो ये मानते हैं कि अगर गांधी परिवार बिल्कुल अलग होता है कांग्रेस से तो congress party बुरी तरह टूट जाएगी। लेकिन मेरा ये मानना है कि कांग्रेस में अब बचा ही क्या है। अब ये सोचिए, 2019 के बाद 13 राज्य ऐसे थे जहां कांग्रेस का खाता नहीं खुल सका। 6 महीने पहले 19 से जहां जहां चुनाव हुए, जहां कांग्रेस ने सरकार बनाई, मध्य प्रदेश 29 सीटों में मात्र 2 सीटें मिली। तो इसलिए जो जी तेईस है या फिर जो युवा नेता छोड़कर चले गए, आज मैं देख रहा था सुष्मिता देव असम में टीएमसी को मजबूत कर रही हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया भारतीय जनता पार्टी के लिए काम कर रहे हैं, जितिन प्रसाद यूपी चुनाव में भाजपा के साथ हो गए। इसलिए ये तमाम ऐसे संकेत हैं और संदेश हैं कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के लिए, विवशता कांग्रेस का इलाज नहीं है। अगर आप डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे गौर नहीं करें और कहें कि क्या कर सकती हूं या क्या कर सकता हूं, मेरी तो ऐसी हालत हो गई है, तो वो हालत आपको और दुर्दशा की तरफ ले जाएगी। आज के लिए इतना ही, फिर हम अगले एपिसोड में आपको किसी और मुद्दे पर आपके साथ चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।